दोस्तों, इस वीडियो से पहले वाला वीडियो में हमने नौसादर का तेल और सिरका बनाने का तरीका सीखा था। चलिए आज मैं पूरा formula बताता हूँ क्या क्या करना है आप लोगों को। आ, आपको लेना है सब सामग्री, आप 10-10 ग्राम लीजिएगा। gandhak लीजिए 10 ग्राम, हड़ताल वर्गिया लीजिए 10 ग्राम, संख्या पीला संख्या पीला संख्या लीजिए 10 ग्राम, रस कपूर लीजिए 10 ग्राम, मेंसिल लीजिए 10 ग्राम, और आपका आ, और क्या था, मेंसिल बोल दिया, रस कपूर बोल दिया, दाल चिकना लीजिए 10 ग्राम। तो सबसे पहले हड़ताल वर्गिया को खरल में डालिए। फिर जो सिरका बनाया था उसमें 10 ग्राम जज़ब कराना है। बूंद बूंद डाल के खरल करते रहिए, बूंद बूंद डालिए, खरल खरल करते रहिए। उसको 10 ग्राम आपको जज़ब कराना है। जितना भी दिन लगे, जितना भी समय लगे, धीरे धीरे करिए, एक ही बार में सब मत डाल दीजिए। सिरका थोड़ा थोड़ा करके डाल के उसको जज़ब कराइए। तो ऐसा हड़ताल को भी जज़ब करा दीजिए 10 ग्राम सिरका, फिर रस कपूर को भी, हाँ, संख्या को भी, और सबको ऐसे 10-10 ग्राम करके जज़ब करा दीजिए। फिर आपको पारा लेना है, पारा को थोड़ा सा साफ कर लीजिएगा, नमक में कर लीजिए, नहीं तो ईट का बुरादा में कर लीजिए, जैसा भी हो करिए, हल्दी में कर लीजिए, कोई में भी कर लीजिए, थोड़ा सा साफ करिएगा। उसका बाद gandhak का साथ में खरल करिए। जो gandhak को हमने सिरका का साथ किया हुआ है इसको खरल करिए। खरल करने के बाद में इसमें हड़ताल बरकिया डालिए, खरल करिए, हड़ताल बरकिया का साथ में भी खरल करिए। फिर डालना है रस कपूर, दाल चिकना, मंसिल, संख्या, जो भी जो जो सामग्री है हर किसी को, हर सबको इसमें डाल के पारा का साथ में खरल करिए। खरल करने के बाद में इसमें आपको लेना है अभी नौसादर का तेल। और तो सूखा खरल हुआ, सूखा खरल होने के बाद में इसमें अभी नौसादर का तेल लेना है। नौसादर का तेल 10 ग्राम लीजिए। फिर इसको भी बूंद बूंद डाल के खरल करते रहिए। खरल करते करते जब वो हल्का हल्का सूख जाएगा तब उसको आ, कोई अच्छा मजबूत सा कप में डाल दीजिए। इसमें तामा सामा कुछ नहीं देना है, इसको बिना तामा वाला formula है, इसलिए पारा का है। तो इसको कप में डाल के अच्छा से मजबूत कपर मिट्टी करिए। मजबूत कपर मिट्टी करना है। मजबूत कपर मिट्टी करने के बाद में ये इसको दे दीजिए, 7 किलो का आग दे दीजिए। 7 किलो का आग देने के बाद में सब सामग्री को फिर निकालिए। निकाल के उसको खरल में पीस दीजिए। सबको पीसिए। पीसने के बाद में फिर उसमें 10 ग्राम फिर आपको नौसादर का तेल मिलाना है, जो हमने बनाया था, बनाने का तरीका बताया है, नहीं देखा है तो आप लोग जाके देख लीजिएगा। तो इसको फिर खरल करिए। ऐसे ऐसा खरल कर करके आपको करना है 7 बार। 7 बार आपको नौसादर का तेल 10 ग्राम जज़ब कराना है और खरल करना है। उसको 7 बार करना है और 7 किलो का आग देना है। उसके बाद जब ये सब कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद इसको चांदी लीजिए 7 ग्राम, चांदी लीजिए 7 ग्राम और 3 ग्राम लीजिए तांबा। तो इसको पिघला के उसको पिघला दीजिए। तांबा, चांदी और तांबा उसको पिघलाने के बाद में तो इसमें चुटकी चुटकी करके 10 ग्राम जैसा चुटकी चुटकी करके आप ये जो हम लोग दवाई बनाया है इसको तिरा करिए। तिरा करने के बाद में एसिड करिए। देखिए बढ़िया माल बढ़ता है, अच्छा माल बढ़ता है। एसिड करेगा तो ये जो चांदी है यहाँ से भी थोड़ा सा निकलेगा और जो तांबा है उससे भी थोड़ा बहुत निकलता है और बाकी सब तो नाइट्रिक खा जाएगा। खाने के बाद प्योर आपका इसमें वो बटेगा, पारा, पारा का माल प्योर बटेगा। जो पारा का माल बटता है वो कंप्यूटर पास भी होता है, कलर, कलर भी आता है। तो इसमें ये formula आप लोग करके देखिए, ज़रूर ज़रूर कामयाब होंगे। करके देखिए, अच्छा formula है, ट्राई करिए।